कहीं भी मिल जाए यह पौधा तो झट से उखाड़ के और अपने आंगन आंगन में लगा ले। नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, ये आपको पहाड़ पे जो आप दिख रहे हैं पेड़ पौधों का आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का भंडार है। यहाँ पे आयुर्वेद की जड़ी बूटियाँ जो हैं बेमिसाल रूप से यहाँ पाई जाती हैं, प्रकृति के द्वारा निःशुल्क पाई जाती हैं, उसके लिए कोई शुल्क नहीं लगता है। दोस्तों, ये पौधा जो है, इस ये पौधा तुलसी कुल का पौधा है और बहुत सारे एंटीबैक्टीरियल फंगल को ख़त्म करने के लिए आपके घर के आंगन में अगर लगाए हुए हैं तो उससे जो है आपका जितने भी जीवाणु, कीटाणु और विषाणु आपके घर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं वो प्रवेश करने से रुक जाएंगे। इसकी पत्तियों के महक से वो जीवाणु जो है प्रभावित होते हैं और भागते हैं। इसके फूल का प्रयोग आप जो आप कर सकते हैं छिड़काव के रूप में अपने घरों के ऊपर, घरों में, और विषाणु को आपके घर में जो प्रवेश करने वाले जीवाणु विषाणु इसके प्रभाव को रोक सकते हैं। दोस्तों, इसकी पत्तियां जो हैं, इसकी पत्तियों को भी आप प्रयोग में ला सकते हैं। ग्रीन पत्तियों को भी आप उबाल के और आप अपने घर के जो चारों तरफ इसका छिड़काव करेंगे तो इस ये एंटी मलेरिया का काम करेगा और आपके अंदर, आपके घर के अंदर कोई भी जीवाणु और विषाणु प्रवेश नहीं करेगा। दूसरा, मलेरिया का जो दव, मलेरिया की जो दवाई बनती है और अन्य डेंगू का जो दवाई बनता है उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसकी अर्क का प्रयोग, ये देखिए इस तरह से इसका अर्क का प्रयोग किया जाता है। आ, लेकिन मेनली चूँकि इसका अर्क का प्रयोग करने के लिए आपको इसके बहुत सारे प्रोसेस में जाना पड़ेगा, इसलिए इसका अर्क का प्रयोग ना करें, बल्कि अपने घर के घर को सुरक्षित रखने के लिए छिड़काव के रूप में करेंगे तो आपका बहुत सारा बचाव होते रहेगा। दोस्तों, इसका अवशेष जो बचता है अर्क निकालने के बाद उसका पार्ट जो बचता है उसका भी, पत्तियों का पार्ट्स, तना का पार्ट्स, उसका भी आयुर्वेद में बहुत सारा प्रयोग होता है। मेडिसिन, चूँकि इंग्लिश मेडिसिन में, बायोलॉजी मेडिसिन में भी इसका प्रयोग टैबलेट में और अन्य छिड़काव के काम में इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका प्रयोग आपको मलेरिया, डेंगू ये सब से बचाव के लिए इस पौधे का आपको प्रयोग करना है।
आयुर्वेद से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। हम जो आयुर्वेदिक समाधान आप तक पहुंचाएंगे वो हम पहाड़ों से, अलग-अलग प्रांतों के, अलग-अलग राज्यों के पहाड़ों से जो है, चूँकि हमारी धरा जो है, हमारी धरती जो है अपरंपार भंडार है आयुर्वेदों का, और ख़ास करके हर जगह आयुर्वेद है, लेकिन पहाड़ों में आयुर्वेद का अकूत भंडार है जो कि पहाड़ों से ही आप तक पहुंचता है। और इसी जड़ी बूटियों को खोजने के लिए हम पहाड़ों के बीच आप लोग।